उत्तराखंड प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के यहाँ पे खबर आई है। आपको बता दें कि उत्तराखंड में प्राथमिक शिक्षकों की नई विज्ञप्ति जारी हो रही है। इसके लिए अलग अलग जिलों की विज्ञप्ति जारी हो रही है। इसमें अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग इन जिलों की विज्ञप्ति यहाँ पर जारी हो गई थी। और ऐसे में एक बार फिर से अल्मोड़ा की विज्ञप्ति जो है इसमें संशोधन किया गया है। और इसमें यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें पहले 124 पदों के लिए विज्ञप्ति निकाली गई थी, जो कि संशोधन करके पदों की संख्या घटा करके 101 कर दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इस प्रकार से यहाँ पर इसमें, इस विज्ञप्ति में संशोधन किया गया है। बाईस सौ सतासी पदों पर शिक्षक भर्ती काउंसलिंग के लिए विभाग कर रहा फार्मूला तैयार। तो प्रदेश में बेसिक के शिक्षकों की बाईस सौ सतासी पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों ने अधिकतर जिलों से आवेदन किया हुआ है, जिससे अधिक अंक वालों वाले एक ही उम्मीदवार का नाम हर जिले की चयन सूची में आने से विभाग काउंसलिंग को लेकर के उलझा हुआ है। यदि हर जिले में अलग अलग दिन काउंसलिंग हुई तो उम्मीदवारों को नियुक्ति के लिए लंबा इंतजार करना होगा। यही वजह है कि शिक्षक, यही वजह है कि विभाग शिक्षक भर्ती काउंसलिंग को लेकर के फार्मूला तैयार कर रहा है, ताकि जल्द से जल्द शिक्षक भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जा सके। प्रदेश में शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया चल रही है। बाईस सौ सतासी पदों के लिए पच्चीस हज़ार से अधिक बेरोजगारों ने आवेदन किया हुआ है। एक एक उम्मीदवार ने नौ जिलों से आवेदन किया हुआ है। इससे उच्च गुणांक वाले उम्मीदवारों के नाम हर जिले की सूची में आ रहे हैं। इससे विभाग को कई बार वेटिंग लिस्ट जारी करनी पड़ रही है, जबकि शिक्षा मंत्री अरुण पांडे ने अधिकारियों को 20 सितंबर तक उम्मीदवारों को नियुक्ति पत्र देने के निर्देश दिए थे, लेकिन शिक्षा मंत्री के निर्देश के एक महीने बाद भी चयनित शिक्षकों की फाइनल सूची तैयार नहीं हो पाई है। विभागीय अधिकारियों के मुताबिक शिक्षक भर्ती के लिए विभाग की ओर से जो सूची जारी की गई है, उस पर उम्मीदवारों से आवेदन आपत्तियाँ मांगी गई हैं। सभी जिलों से आपत्तियाँ आने के बाद उनका निपटारा किया जाएगा। नर्सों की सीधी भर्ती के लिए नियमावली में होगा संशोधन। तो स्वास्थ्य और चिकित्सा विभाग में स्टाफ नर्सों की सीधी भर्ती के लिए नियमावली में संशोधन की तैयारी चल रही है। शासन स्तर पर प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। आगामी कैबिनेट में प्रस्ताव आने की संभावना है। स्टाफ नर्सों के 2621 पदों पर चयन प्रक्रिया अटकी हुई है। सहायक अध्यापक से प्रधानाध्यापक के पदों पर पदोन्नति के निर्देश। तो राजकीय शिक्षक संघ की सहायक अध्यापकों की पदोन्नति की मांग पर मुख्यमंत्री ने शिक्षा निदेशक को शीघ्र कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। संगठन ने मुख्यमंत्री को दिए ज्ञापन में कहा कि अध्यापक एलटी कोटे के पचपन फीसद पदों पर पदोन्नति की जाए।
बात करते हैं जॉब अलर्ट को लेकर के तो रक्षा क्षेत्र में अप्रेंटिस के लिए करें आवेदन। तो डीआरडीओ में 116 पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए डीआरडीओ के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर के 15 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन प्रारंभ होने की तिथि एक नवंबर है तो एक नवंबर से पंद्रह नवंबर के बीच आवेदन कर सकते हैं। वहीं नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में सत्ताईस पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए एक नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। योग्य उम्मीदवारों की है ज़रूरत है तो 211 पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए 20 तीस नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। वहीं होम्योपैथी में करियर बनाने का मौका तो 21 पदों पर भर्ती निकली हुई है, जिसके लिए 8 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं।